कक्षा 11 वी की बुस्तक आरो में, आरो भाग एक में ये वाले कविता लगी हुई है, ठीक है, जिसका नाम है आओ मिलकर बचाएं ठीक, इस कहानी का हम लोग, इस कविता का सोरी, इस कविता का हम लोग सारांश जानेंगे क्या है इस कविता हमें इसको समझेंगे तो ये निर्मला पुतुल जी के द्वराल की कविता है, अगर इस कविता को अपने डिटेल में पढ़ना है तो हमारी प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ आप जाके इसको देखो अच्छे से, वहाँ पूरा डिटेल में बताएंगे यहां मैं आपको साराश बताऊंगा चैनल के साथ आप जुड़े ही हैं आपका बहुत धन्यवाद, अगर नहीं जुड़े हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लास तक देखें तभी समझेंगे, ठीक है तो यहां पर आओ मिलकर बचाएं यहां जो निरमला पुतुल है, यह है निरमला पुतुल हमारी, जारखंट की रहने वाली है और सन 1972 मैं तर जन्म हुआ था, जारखंट की रहने वाली है और यहां पर यह कहा रहे हैं कि आओ मिलकर बचाएं किसको बचाने के लिए कहा हैं? कभीता तो बहुत सबल है, एक तम शब्दू में लिखी हुई है, किसको बचाने के लिए अपनी बस्तियों को नंगी होने से बचाएं और जो हमारी बस्तिया है, ये ना आदिवासी समधाय से बिलॉग करती हैं, तो इनों ने कहा है कि अपनी से आजाए बरुपते हाँ किसे नंगी होने से, मतलब शहर की आवो हवा से बचानयों से, can we just here. शहर में जो गाउं में भी आने लगगे हैं तो कंड़िय में उसको अगुस ने दे दूसरा यहां पर एक और भाब भी आता है कि गाउं में क्या हो रहा है कि पेड़ पोधे शब कट रहे हैं तो पहाड़ीयां भी नंगी हो रही है तो उनसे ही बचाएं बचाएं डूबने से पूरी की पूरी बस्ती को हडिया में हडिया जगा का नाम है उसमें हम इसको क्या करें बचाएं अपने चहरे पर संथाल संथाल पर गना जारगंड की ही संस्कृति है कि माटी का रंग बाशा में जारखंडी बन ठंडी होती दिनचर्या में जीवन की गर्माहट मन का हरापन बोला बन दिल का अखडबन जुजारू बन भी ठंडी होती दिनचर्या में जो हमारी दिनचर्या जो ठंडी हो लिए उसमें जीवन की गर्माहट लाएं लोग क्या कर रहे हैं आदुनिक्ता में आकर के सब काम दंदा सब छोड़ रहे हैं तो जब काम दंदा नहीं करेंगे तो हम में गरमाहट कैसी आईगी तो मन का जो हरापन है वो भी लेके आएं, बोलापन दिल का अखडबन जो जारुबन भी जो गाउं के लोग हैं उनमें ये सब चीजें होती हैं बोलापन, अखडबन, जारुबन लेकिन शहरों में ये नहीं देखती हैं उणिटो की शेयरों में लोग जो है एक आदुनेक्ता की होड में भाग रहे यह बागा कि निर्मलता पहाड़ों का मौन गीतों की दोने विट्टी का सौंद्वन फसलूं की लहलाट नाचने के लिए खुला अंगन गाने के लिए गीत्ते के सब सब ऐसे शब्द लिखे हुएं जिसमें कुछ भी आपको ऐसा नहीं कि आपको इसका पता ही नहीं है रोने के लिए मुठी बरे कान चाहिए, बच्चों के लिए मेधान, पश़्ों के लिए हरी-हरी कास, बुडों के लिए फार लोंगे शानती और इसा विश्वास बरे दोर में थोड़ा सा विश्वास, थोड़ी सी उमीद, थोड़े से सपने ठीक, और बाद में कहते हैं कि आओ मिलकर बचाएं कि इस दोर में भी बचाने को अभी बहुत कुछ बचा है, अब भी हमारे पास तो यह छोटी सी कवीता है, जिसको आप पढ़के ही समझ जाते हैं सारा यह सारा तो यही इसका सारांश है, कुछ आपको विशेश नहीं लगा होगा, कहीं व्याकरन नहीं दिखती है तो कैसी लगी वीडियो, आप जरूर बताएं, लाइक करें, कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सभी कहानियों का सारांश में आपको यहां पर बता रहा हूँ, ठीक है आगे वाली जो कवीता है, उसके बारे में भी जाने, या ट्वल्थ की जो भी बुक्स हैं, उनकी कवीता हैं, या उनकी कहानियां वो भी आप मारे चैनल पर देख सकते हैं